नमस्कार दोस्तों, Lalit Jyotish samadhan में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करेंगे कि अगर वास्तु के अनुसार आप अपने जूते और चप्पल से जुड़ी हुई कुछ खास बातों का ध्यान रखें तो शनि की जो साढ़े साती और ढैया होती है वो आप पर प्रभाव नहीं डालेगी या कम डालेगी। और अगर आप शनि की साढ़े साती और ढैया में इन चीज़ों का ध्यान नहीं रखते तो ये जूते और चप्पल से जुड़ी हुई परेशानियां आपको खास परेशान कर सकती हैं। देखिए दोस्तों, शनिदेव को क्रूर देवता माना गया है, लेकिन ये बात पूर्ण रूप से सत्य नहीं है, क्योंकि शनिदेव की कृपा अगर एक बार हो जाए तो व्यक्ति को मालामाल बना देती है। शनि का संबंध हमारे पैरों से माना गया है। सौभाग्य और शनि की कृपा पाने के लिए जूते चप्पल से जुड़े वास्तु उपाय करने अति आवश्यक हैं। देखिए, जब भी कोई व्यक्ति जूते चप्पल पहनकर घर के अंदर प्रवेश करता है तो अपने साथ राहु केतु से जुड़े दोष भी साथ में ले आता है। कई बार आपने देखा होगा कि मंदिर के बाहर से जूते या चप्पल चोरी हो जाते हैं, लेकिन अगर आपके ऊपर शनि की ढैया चल रही है, साढ़े साती चल रही है या किसी भी प्रकार से आपकी कुंडली में शनि शुभ नहीं है और ऐसे समय में ये जूते या चप्पल चोरी हो गए तो ये अशुभ नहीं माने जाएंगे। ऐसा होने पर ऐसा माना जाता है कि आपको शनि की प्रकोप से छुटकारा मिल सकता है। देखिए, जो फटे हुए जूते चप्पल होते हैं वो हमारे भाग्य को खराब करते हैं। इसीलिए कभी भी शुभ कार्य जैसे कि नौकरी के लिए, बेटी या बेटे के रिश्ते के लिए रिश्ता देखने अगर आप जा रहे हैं या किसी लंबी यात्रा पर जा रहे हैं तो फटे हुए जूते चप्पल नहीं पहनने चाहिए। इससे घर में दरिद्रता आती है तथा साथ में आप जिस भी कार्य के लिए जा रहे हैं उसमें अड़चन आ सकती है। देखिए, कहते हैं कि घर के बाहर जो नकारात्मक शक्तियां होती हैं, जो नेगेटिव एनर्जी होती है, जब तक वो दहलीज के अंदर नहीं आती घर में सुख शांति बनी रहती है। लेकिन जैसे ही ये कोई भी नकारात्मक शक्ति घर के अंदर आ जाए तो परेशानियां शुरू हो जाती हैं। चप्पल और जूतों के बारे में यही कहा गया है और यहाँ तक कि हमारे शास्त्रों में भी बोला गया है कि जूते चप्पल को घर की दहलीज पर कभी नहीं रखना चाहिए, इनकी जगह घर के बाहर हो तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। घर में जो अतिथि आते हैं वो भी अगर घर के बाहर ही जूते चप्पल उतारे तो काफ़ी बेहतर रहेगा। इसके पीछे ये मान्यता है कि जूते या चप्पल की जो नकारात्मक ऊर्जा है वो घर में आ जाती है, जिसके कारण हमें समस्याएं होने लगती हैं, जैसे कि धन हानि, अशांति, स्वास्थ्य से संबंधी परेशानियां होने का खतरा बना रहता है।
देखिए, अब घर में एक कोण होता है जिसे हम बोलते हैं ईशान कोण, जो कि होती है उत्तर पूर्व दिशा। ये बहुत ही महत्वपूर्ण दिशा मानी गई है। यदि घर के अंदर जूते चप्पल रखने का स्थान आप लोग बना रहे हैं तो कभी भी ईशान कोण में इस जगह को आप यूज़ ना करें जूते चप्पल रखने के लिए। देखिए, जूते चप्पल रखने के लिए जो सबसे उत्तम दिशा है वो पश्चिम दिशा है। पश्चिम दिशा में रखेंगे तो काफ़ी अच्छा रहेगा। देखिए, अब कुछ कुंडली से जुड़ी हुई बातें हम जान लेते हैं। अगर आपकी कुंडली में या किसी भी प्रकार से आपको शनि शुभ प्रभाव नहीं दे रहा तो काले रंग का प्रयोग आप ना करें, खास तौर पर अपने जूतों में और अपनी बेल्ट में। ये काले रंग के ना पहने तो आपके लिए बेहतर रहेगा। काले रंग की बजाय आप भूरे रंग के जूते या चप्पल पहन सकते हैं और साथ में बेल्ट भी पहन सकते हैं। अब बात करते हैं हम उन लोगों की जो घर में न जाने कितने सारे जोड़ी जूते और चप्पल इकट्ठे कर लेते हैं। ख़ासतौर पर जो महिलाएं होती हैं वो इस प्रकार से कर लेती हैं। तो यहाँ मैं आपको ये सलाह देना चाहूँगा कि जूते या चप्पल घर में इतने ही जोड़ी रखें जितने की आप पहन सकें। आपको पता ही नहीं है कि आपके पास कितने जोड़ी जूते चप्पल हो गए हैं और उनका नंबर पता नहीं कब आएगा, तो वो नेगेटिव एनर्जी क्रिएट करने लगते हैं। तो ऐसे में बेहतर होगा कि आप इतने ही जोड़ी जूते चप्पल रखें जो आप आसानी से अपने प्रयोग में ला सकें। अब कुछ लोग क्या करते हैं, मान लीजिए कोई जूता या चप्पल चोरी हो गया, मान लीजिए एक पैर का चोरी हो गया, तो दूसरे पैर का संभाल कर रख लेते हैं। ना जाने ऐसा क्यों करते हैं। आप लोग ऐसा बिल्कुल ना करें। अगर कुछ चोरी हो जाए तो दूसरे को भी फेंक देना बेहतर रहेगा। आप जब भी अपने जूते या चप्पल पहने तो उन्हें साफ करके ही पहने। जूते हैं अगर उन पे पॉलिश होती है तो पॉलिश करके पहनिए, या अगर उनको साफ करके आप पहन सकते हैं तो साफ करके ज़रूर पहने। अपने जूते या चप्पल को आप गंदा ना रहने दें। ऐसा करेंगे तो बिना वजह आपको जीवन में संघर्ष का सामना करना पड़ेगा। तो जूते चप्पल से जुड़ी हुई ये चीज़ें आप ज़रूर करें। आज के वीडियो में मैंने बताया कि अगर आपकी कुंडली में या किसी भी प्रकार से आप शनि की साढ़े साती, ढैया या शनि के अशुभ फल भोग रहे हैं तो ये जो आज के वीडियो में हमने सावधानियां बताई हैं इनको आप करिए, आपको निश्चित तौर पर लाभ मिलेगा। जाते जाते वीडियो में मैं एक चीज़ बता दूं कि कुछ लोग शनि की प्रतिमा पर बहुत तेल चढ़ाते हैं, तो अगर आप तेल ही चढ़ाना चाहते हैं तो ऐसी मूर्ति पर चढ़ाइए जिसकी आंखें बंद हों या जहां शनिदेव की प्रतिमा शिला के रूप में हो। अगर आप ऐसा करते हैं तभी आपको फ़ायदा मिलेगा, क्योंकि अगर आप किसी भी शनि की ऐसी मूर्ति के संपर्क में आते हैं जिसकी आंखें खुली हुई हैं तो जाएंगे तो आप पूजा करने और आप शनि की दृष्टि के संपर्क में आ जाएंगे, जिससे आपको नुकसान झेलना पड़ सकता है।
उपाय के तौर पर आप शनि को पीपल के पेड़ में मानकर पूजा करें और पीपल के पेड़ के नीचे ही शनिवार को एक सरसों के तेल का दीपक जलाएं पश्चिम दिशा की तरफ मुंह करके, और पश्चिम दिशा की तरफ मुंह करके ही आप शनि के मंत्र का जाप करें, चाहे आप किसी भी शनि के मंत्र का जाप करते हैं। अगर आपको शनि का कोई भी मंत्र नहीं पता तो ओ आप ओम शं शनिश्चराय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें। पश्चिम दिशा की तरफ मुंह करके ही इस मंत्र का जाप होगा। तो दोस्तों, अगर आप पर शनि की ढैया चल रही है, साढ़े साती चल रही है या किसी भी प्रकार से आप परेशान हैं तो वीडियो में जो आपने सावधानियां देखी और लास्ट में जो उपाय बताया, इसे अपने जीवन का नियम बनाइए, आपको निश्चित तौर पर लाभ मिलेगा। दोस्तों, इस वीडियो को आप अपने दोस्तों और रिश्तेदारों तक शेयर कीजिए ताकि जो भी शनि से जुड़ी हुई समस्याओं से परेशान चल रहे हैं वो अपने जीवन में इस वीडियो के माध्यम से लाभ उठा सकें। तो चलिए दोस्तों, इसी के साथ मैं आपसे विदा लेना चाहूँगा। नमस्कार दोस्तों, जय श्री राम।